Brought to you by Sensodent K.
अभी लेके आए Sensodent K, टूथ का करंट गॉन तो लाइफ का करंट ऑन।
Churu की लड़ाई है, the grand battle of Churu.
ji, the grand battle of Churu.
बताइए राजेंद्र राठौड़ बनाम कस्वां परिवार क्या है, क्योंकि मेरे सामने राहुल कस्वां का एक बयान है, आ जाओ काका जी, आ जाओ, आमने सामने लड़ेंगे चुनाव इस बार, आओ और पब्लिक को बताओ कि पंद्रह साल पहले ऐसा क्या हुआ जो चिढ़ते हो, किस बात की नफरत पैदा कर ली आपने मन में, पब्लिक को बता दीजिए कि आपने कितने नेताओं को खत्म करने का काम किया, नहीं तो हमारे पास पूरा चिट्ठा है। ये कह रहे हैं राहुल कस्वां।
जी।
राजेंद्र राठौड़ क्या कह रहे हैं, मेरे समाज के लिए राहुल कस्वां गाली की भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं, अगर मेरे में टिकट कटवाने की क्षमता होती तो मैं राजसमंद से मेरे लिए ही टिकट ले आता।
ये देखिए, ये इनकी दोस्ती बहुत पुरानी है और आप Churu की सीट देखिए, छह बार से भारतीय जनता पार्टी वहां चुनाव जीत रही है, दो बार राहुल कस्वां और इनसे पहले इनके पिता राम सिंह कस्वां। वो
ये दो हज़ार नौ में जब BJP सिर्फ चार सीटें जीती थी, जिसमें एक वसुंधरा के बेटे दुष्यंत की सीट थी, एक Churu की सीट थी, एक बीकानेर की सीट थी और
बीकानेर की सीट थी, एक सीट और जीते थे वो। तो जो हम बात कर रहे हैं, आ, आपके राजेंद्र सिंह राठौड़ भी सात बार से Churu के विधायक रहे हैं।
हाँ एक भूल रहा है जी, हाँ,
तो पहले जो फोकलोर है, आप Churu जाइए, मैं भी गया तो उन्होंने कहा इन दोनों में जितनी अच्छी बनती थी वो एक मिसाल दी जाती थी कि भाई हमारे यहाँ जाट वर्सेस राजपूत होता है।
हम्म। हम्म।
तो उससे पहले तक का आलम ये था, अब ये पंद्रह साल वाला बयान तो कस्वां जी या राजेंद्र जी बता सकते हैं कि क्या होगा, लेकिन ये एक अंडरस्टैंडिंग थी कि राजपूत वोट जो भी है वो राजेंद्र राठौड़ कस्वां जी को दिलाते हैं और कस्वां जी जाट वोट और सपोर्ट देते हैं, जिससे वो Churu की सीट जीतते हैं।
हम्म।
इस बार इन दोनों में शुरुआत से ही कुछ बन नहीं रही थी और यही वो कारण था कि राजेंद्र सिंह राठौड़ ने अपनी सात बार की, छह बार की जीती हुई सीट Churu छोड़ी और तारानगर गए, जहां वो एक बार विधायक रह चुके थे। तो उन्होंने अपनी सीट छोड़ी, ये पहले से ही टेंशन जाहिर थी। और राहुल कस्वां जो हैं वो एक मुखर vasundhara raje सपोर्टर भी रहे हैं। जब vasundhara raje ने अपनी बर्थडे सेलिब्रेशंस करी तब भी वो मुखर थे, वो हमेशा कहते थे कि हमारी बड़ी नेता है मुख्यमंत्री, इन्हें बनाया जाना चाहिए। फिर जब राजेंद्र राठौड़ का चुनाव हुआ तो खबर थी कि राहुल कस्वां उन्हें पूरा सपोर्ट नहीं कर रहे हैं और उनको वो सीट परिणाम सबके सामने है।
हम्म।
तो तब से अब एक भाषण में राजेंद्र राठौड़ के समर्थक भी थे, वो हारने के बाद जब तारानगर गए तो उन्होंने जयचंद कह के इशारों इशारों में बात की, नाम नहीं ली। तो विधानसभा की हार के बाद तो इशारों इशारों में बात हो रही थी, लेकिन अब ये खुले तौर पे सामने आ गया है कि ये चुनाव राहुल कस्वां वर्सेस झाझड़िया नहीं रह गया, ये चुनाव राहुल कस्वां वर्सेस राजेंद्र सिंह राठौड़ हो गया है।
हम्म।
तो ये वहाँ की डायनामिक्स है। एक ज़माने में दोनों साथ थे, एक दूसरे के बहुत करीबी रहे, फिर कुछ तो अब ये बयान, अब ये मेरे ख्याल से एक दो दिन पहले का ही बयान होगा राहुल कस्वां का।
जरा करीबी बताइए ना, क्योंकि जानने वाले तो ये भी कहते हैं कि इन दोनों के करीबियों के चक्कर में एक और जाट नेता satith punia को Churu छोड़ना पड़ा था, झुंझुनू छोड़ना पड़ा था।
वो बहुत साल पहले, बहुत साल पहले बिल्कुल ये दोनों की घनिष्ठता थी और अंदर खाने ये भी चर्चा है कि बिल्कुल वो भी Churu के रहने वाले हैं, वो राजगढ़ है उधर, वहां से आते हैं।
हाँ, वो भी Churu के ही रहने वाले हैं, अभी हरियाणा के प्रभारी हो गए हैं,
अभी हरियाणा के प्रभारी हो गए थे। बीच में एक विधानसभा के दौरान भी एक ये बात थी कि चूंकि वो Churu से आते हैं, क्या वो अपनी सीट बदल के उधर जाना चाहेंगे?
नाम भी खूब चला अजमेर लोकसभा से।
तो कहते हैं उन्होंने अपने करीबियों से कहा कि एक सीट जो मैं उस वक्त छोड़ के आया था वहां मैं अब वापस कभी नहीं जाऊंगा। तो इस चक्कर से वो वापस अपने
और ये बात अब उन्होंने जयपुर ग्रामीण के लिए भी कह दी है, जो उनकी सीट थी, आमेर की सीट, सॉरी I stand corrected.
जयपुर ग्रामीण के लिए उन्होंने नहीं की, आमेर, आमेर, आमेर के लिए उन्होंने वो कह दी। बिल्कुल
और वो जो चौथे सांसद थे वो देवजी पटेल थे, जालौर वाले, हाँ, जहां से अब वैभव गहलोत चुनाव लड़ रहे हैं।
जालोर के देवजी पटेल, जहां से अब अभी उस सीट पे भी हम आएंगे, वो भी बहुत रोचक सीट है।
हाँ
तो इन दोनों की जो कॉम्बिनेशन है, ये पहले एक जमाने में वहां पे राम सिंह कस्वां और राजेंद्र राठौड़ के लिए लोग, स्थानीय लोगों से बात करो उन्हें जय वीरू की जोड़ी कहते थे।
जी, ये अच्छा।
हाँ, पर अब एक गब्बर हो गया और एक ठाकुर हो गया।